तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गवर्नमेंट के स्कीम के बारे में, जिसका नाम है rooftop solar panel government scheme. अब इसमें क्या होता है, इसमें अगर आपको अपने घर में अपने rooftop में, में अगर सोलर पैनल लगवाना है, उसके लिए जो गवर्नमेंट ये स्कीम लाई है जिसमें आपको सब्सिडी वगैरह प्रोवाइड करी जाती है। हम आपको इसमें बताएंगे कि इसमें जो है, इसमें किलोवाट के हिसाब से आपका जो है कितना प्राइस वगैरह रहेगा, आप अपने जो है कैलकुलेट कैसे कर सकते हो अपने एरिया के हिसाब से आपको अपने घर में कितने किलोवाट का जो है लगवाना चाहिए सोलर पैनल। तो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे, अप्लाई आप कहाँ से कर सकते हो, तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो को पूरा आखिर तक वॉच करिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। तो ये देखिए, इनका जो है गवर्नमेंट का ऑफिशियल पोर्टल है जिसका नाम है national portal for rooftop solar. इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, यहाँ से ही आपको अप्लाई करना है और यहाँ से ही आप सब्सिडी वगैरह के लिए भी अप्लाई कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे रजिस्टर हेयर और लॉगिन दो ऑप्शन आ रहे होंगे। तो सबसे पहले आपको रजिस्टर हेयर करना होगा। रजिस्टर हेयर पे जैसे आप क्लिक करोगे आपके लिए रजिस्ट्रेशन फॉर लॉगिन का यहाँ पे अकाउंट आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आप अपना स्टेट वगैरह सेलेक्ट करिएगा, जैसे यहाँ पे मैंने उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर दिएगा। उसके अलावा डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी कौन सी है आपकी, वो जो अभी जो भी है आपकी, जैसे मैंने Noida power company limited select कर लिया। उसके बाद कंज्यूमर अकाउंट नंबर, जो आपका बिजली का बिल होता है उसमें एक अकाउंट नंबर होता है, वो आपको यहाँ पे डाल के आई कंफर्म करके नेक्स्ट करना है। उसके अलावा जो है स्टेप, स्टेप टू में भी आपको जो है कुछ डिटेल्स वगैरह डालनी पड़ेगी। अब यहाँ से आप जो है डिटेल में आपका अप्लाई वगैरह कर सकते हो और भी इंफॉर्मेशन वगैरह देख सकते हो। तो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं आपको प्र-, आपके जो है यहाँ पे इसका प्राइस वगैरह क्या रहेगा किलोवाट के हिसाब से। तो जैसे कि आप देख सकते हो, सबसे पहले तो आपको सब्सिडी वगैरह कितनी प्रोवाइड करी जाएगी। तो देखिए, तीन किलोवाट तक का अगर आप अपने घर में सोलर पैनल लगवाते हो तो चौदह हजार पांच सौ अट्ठासी रुपए पर किलोवाट पर आपको जो है यहाँ पे सब्सिडी प्रोवाइड करी जाएगी। तीन किलोवाट से दस किलोवाट के बीच में अगर आप सोलर पैनल लगवाते हो तो पर किलोवाट आपको सात हजार दो सौ चौरानवे जो है यहाँ पे आपको सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी। और दस किलोवाट के ऊपर अगर आप लगवाते हो तो एक फिक्स्ड आपको जो है सब्सिडी अमाउंट जो कि है चौरानवे हजार आठ सौ बाईस रुपए का आपको प्रोवाइड किया जाएगा। अब यहाँ पे हम प्राइस वगैरह देख लेते हैं कि कितना जो है इसका प्राइस रखा गया solar सिस्टम का। तो अगर आप एक किलोवाट solar सिस्टम लगवाते हो तो वो आपका पचहत्तर हजार से पिचासी हजार रुपए के आसपास का पड़ेगा। दो किलोवाट का लगवाते हो तो डेढ़ लाख से एक लाख सत्तर हजार के बीच में पड़ेगा। तीन किलोवाट सोलर सिस्टम लगवाते हो तो एक लाख नवासी हजार रुपए से दो लाख पंद्रह हजार रुपए तक आपका जो है लगेगा। चार किलोवाट सोलर सिस्टम लगवाते हो तो दो लाख बावन हजार से दो लाख पिचासी हजार रुपए का लगेगा। इसके अलावा पांच किलोवाट सोलर सिस्टम लगवाते हो तो तीन लाख पंद्रह हजार से तीन लाख सत्तावन हजार रुपए उसकी टोटल कॉस्ट आएगी आपकी। दस किलोवाट का अगर आप लगवाते हो तो पांच लाख इकतीस हजार से छह लाख सात हजार रुपए तक आपकी जो है उसकी जो है एस्टिमेट कॉस्ट जो होगी पूरी आएगी। तो ये देख सकते हो आप, आपको अपने घर में कितने किलोवाट का लगवाना चाहिए और उसका क्या प्राइस वगैरह है तो आप देख सकते हो। अब आपको सब्सिडी वगैरह क्या प्रोवाइड की जाएगी इस किलोवाट पे तो वो देख लेते हैं। यहाँ पे देख, देख सकते हो एक किलोवाट आपका जो इसका प्राइस है पचहत्तर हजार से पिचासी हजार के बीच में है और एक किलोवाट में आपको सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी चौदह हजार पांच सौ अट्ठासी रुपए की। तो आपका जो प्राइस आफ्टर सब्सिडी हो जाएगा जो आपका लगेगा साठ हजार चार सौ बारह से सत्तर हजार चार सौ बारह के बीच में आपका लगेगा। वही अगर हम दो किलोवाट सोलर सिस्टम का है तो डेढ़ लाख से एक लाख सत्तर हजार के बीच में इसका प्राइस है और सब्सिडी अमाउंट पर किलोवाट पे चौदह हजार पाँच सौ अट्ठासी रुपए तक प्रोवाइड किया जाता है अप टू तीन किलोवाट तक। तो यहाँ पे चौदह हजार पाँच सौ अट्ठासी इंटू आप टू करोगे तो उनतीस हजार एक सौ छिहत्तर रुपए का आपका सब्सिडी अमाउंट प्रोवाइड किया जाएगा। प्राइस आफ्टर सब्सिडी होगा आपका एक लाख बीस हजार से एक लाख चालीस हजार। वहीं तीन किलोवाट का आप देख सकते हो एक लाख नवासी हजार से दो लाख पंद्रह हजार की इसकी एस्टिमेट प्राइस है। और चौदह हजार पाँच सौ अट्ठासी इंटू तीन आप करोगे तो तैतालीस हजार सात सौ चौसठ रुपए की आपकी सब्सिडी आएगी। और इसको अगर आप माइनस करोगे तो प्राइस आफ्टर सब्सिडी आएगा एक लाख पैंतालीस हजार से एक लाख इकहत्तर हजार के बीच में। वहीं अब हम देख लेते हैं चार किलोवाट। चार किलोवाट में आपका दो लाख बावन हजार से दो लाख पिचासी हजार के बीच में इसका प्राइस है। और सब्सिडी अमाउंट आपको चौदह हजार पाँच सौ अट्ठासी इंटू तीन तो मिलेगा ही, और प्लस जो है सात हजार दो सौ चौरानवे रुपए का एक्स्ट्रा जो है यहाँ पे मिलेगा। क्योंकि आपका तीन किलोवाट के आप ऊपर लगवा रहे हो तो इक्यावन हजार अट्ठावन रुपए की आपको सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी। तो आज सब्सिडी के बाद आपका जो प्राइस होगा वो दो लाख रुपए से लेके दो लाख चौंतीस हजार रुपए तक आएगा। ऐसे आप पांच किलोवाट तक का दे सकते हो। अगर आप दस किलोवाट या दस किलोवाट के ऊपर तक लगवाते हो तो चौरानवे हजार आठ सौ बाईस रुपए की आपको जो है मैक्सिमम सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी। तो आप प्राइस बनेगा सब्सिडी के बाद चार लाख छत्तीस हजार से पांच लाख बारह हजार का बनेगा। तो इस तरीके से आप अपना घर में किस कितने किलोवाट का जो है solar सिस्टम लगवाना चाहते हो तो उसका प्राइस दे सकते हो, कितनी आपको सब्सिडी प्रोवाइड करी जाएगी और प्राइस आफ्टर सब्सिडी आपकी क्या होगी, तो ये आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। अब आप जो है कैलकुलेट कैसे कर सकते हो कि आपके घर में आपको कितने किलोवाट का लगवाना है, अगर आपको उस पर लोन पे लगवाना है तो उसकी ईएमआई आप कैसे देख सकते हो। इसके लिए आप आ सकते हो solar rooftop Calculator पे। यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन दिख जाएंगे। सबसे पहले तो टोटल rooftop एरिया, आपके घर में आपका rooftop एरिया कितना है उसके हिसाब से आप जो है कैलकुलेट कर सकते हो, या आप अपने घर में कितनी कैपेसिटी का लगवाना चाहते हो, दो किलोवाट, तीन किलोवाट, चार किलोवाट, पांच किलोवाट, उसके हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो, या आप अपने बजट के हिसाब से भी यहाँ पे कैलकुलेट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे देखिए सोलर पैनल कैपेसिटी के हिसाब से किया कि मुझे अपने घर में, मेरा जितना भी बड़ा घर है उसके हिसाब से मुझे तीन किलोवाट का जो है लगवाना चाहिए, तो तीन किलोवाट हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। इसके अलावा यहाँ पे आप, आपको, आपको अपना जो है स्टेट वगैरह सेलेक्ट करना होगा, तो मैंने उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लिया। अब आपका एरिया कौन सा है, जैसे कि रेजिडेंशियल एरिया पर रहते हो, इंस्टीट्यूशनल पर रहते हो, इंडस्ट्रियल, कॉमर्शियल, गवर्नमेंट या सोशल सेक्टर। तो यहाँ पे मैंने रेजिडेंशियल पर सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे जो आपके एरिया में एवरेज इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट है वो कितनी है, पर किलोवाट घंटा आपको कितना जो है कॉस्ट देना पड़ता है। तो यहाँ पे मेरे इधर जो है लगभग सात से आठ रुपए के आसपास का। वहीं अगर हमने यहाँ पे देखिए सात रुपए सेलेक्ट करिए, अब यहाँ पे जैसे आप कैलकुलेट पर क्लिक करोगे आपके लिए देखिए पूरा जो है पूरा कैलकुलेट करके आ जाएगा कितना आपको यहाँ पे सब्सिडी अमाउंट मिलेगा, कितना जो है प्राइस वगैरह लगेगा। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो हम अपने घर में जो कैपेसिटी लगवा रहे हैं तो तीन किलोवाट की लगवा रहे हैं। अब इसका जो टोटल कॉस्ट होगा वो आपका होगा बयालीस हजार बीस रुपए पर किलोवाट के हिसाब से, और हम लगवा रहे हैं तीन किलोवाट का तो मेरा टोटल प्राइस होगा एक लाख छब्बीस हजार साठ रुपए का। इसके अलावा यहाँ पे अब हमको सब्सिडी जो है फोर्टी परसेंट तक की जो है सब्सिडी मैक्सिमम प्रोवाइड की जाएगी, तो सब्सिडी के बाद जो है मेरा प्राइस जो बनेगा वो बनेगा पचहत्तर हजार छह सौ छत्तीस रुपए का।
अब यहाँ पे total electricity generation from solar plant देख सकते हो, एनुअल 4140 किलोवाट घंटा है, लाइफ टाइम 25 साल तक कितना है। इसके अलावा जो है आप देख सकते हो और भी इंफॉर्मेशन, और यहाँ पे आप जो है अपना ईएमआई भी कैलकुलेट कर सकते हो। अब ईएमआई देखिए कैलकुलेट कैसे, तो टोटल आपका जो Solar कॉस्ट है एक लाख छब्बीस हजार का है, जिसमें आपको सब्सिडी 40% की प्रोवाइड की जाएगी। तो सब्सिडी अमाउंट आपका हो जाएगा पचास हजार चार सौ चौबीस रुपए का। तो इसको आप एक लाख छब्बीस हजार से माइनस करोगे तो आपका बनेगा पचहत्तर हजार छह सौ छत्तीस रुपए का। अगर आपको solar rooftop का जो है लोन वगैरह लेना है, क्योंकि ज्यादातर बैंकें जो है solar rooftop पर लोन भी वगैरह भी प्रोवाइड करती हैं, तो लोन का देखिए अगर आप ईएमआई देखो, अगर आप इसको लोन पे लो पचहत्तर हजार छह सौ छत्तीस रुपए का आपको लोन अमाउंट मिल जाएगा और पचास हजार की आपको सब्सिडी मिल जाएगी। और अगर हम 8.45 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर 10 सालों के लिए अगर हम मंथली ईएमआई कैलकुलेट करके आपके देखें तो आपकी बनेगी नौ सौ छत्तीस रुपए पर मंथ की। अब अगर आपको 10 साल के लिए लेना है, आपको लेना है मान लीजिए 5 साल के लिए, तो 5 साल के लिए अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आपकी पंद्रह सौ पचास रुपए की ईएमआई बनेगी 5 साल की पचहत्तर हजार छह सौ छत्तीस की, और 8.45 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर अगर आपको लोन मिलता है तो। तो ये देख सकते हो इस तरीके से आप अपना जो है rooftop पैनल का जो है अगर आपके घर में आपको लगवाना है तो आप जो है अपना कैलकुलेटर से कैलकुलेट करके देख सकते हो। टोटल rooftop टॉप एरिया आपके पास कितना है उसके हिसाब से भी आप कैलकुलेट कर सकते हो, या आप अपने घर में कितने किलोवाट का लगवाना चाहते हो, या आपके बजट के हिसाब से। बजट के हिसाब से जैसे कि आपको मान लीजिए 2 लाख, 3 लाख, 1 लाख रुपए के आसपास का लगवाना है तो वो आप बजट के हिसाब से भी यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। तो इस कैलकुलेटर का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो यहाँ से आप भी जो अगर जितना भी लगवाना चाहते हो तो अपना कैलकुलेट वगैरह करके देख सकते हो। और अगर लोन के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए तो हमको कमेंट करके बता दो कि किस बैंक से आपको जो है रो-, solar rooftop जो है लोन वगैरह लेना है, तो लोन वगैरह भी प्रोवाइड किया जाता है। और सब्सिडी वगैरह अगर आप, अगर आपको इसको अप्लाई करना है सब्सिडी वगैरह के लिए तो आप इस वेबसाइट पर जो है गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है national portal for rooftop solar, इस पे आप जो है अप्लाई वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन करके लॉगिन करके अपना अप्लाई कर सकते हो। तो इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो वीडियो अगर आपको हमारा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो आगे आपकी कोई क्वेरी वगैरह है इस स्कीम से रिलेटेड। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।